दोस्तों, अगर आप फार्मेसी फील्ड से हो और आपने डिप्लोमा इन फार्मेसी कंप्लीट कर लिया है तो आपके लिए फार्मेसी फील्ड में जॉब पाने का सुनहरा मौका है। जी हाँ दोस्तों, आईटीबीपी फार्मासिस्ट यानी इंडो टिबेटियन पुलिस फोर्स की असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर फार्मासिस्ट की रिक्वायरमेंट के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। इसके फिलअप करने के लिए क्या क्या है रिक्वायरमेंट, क्या बिना रजिस्ट्रेशन फार्मासिस्ट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो आइए जानते हैं इस नोटिफिकेशन के बारे में पूरी जानकारी क्या है। तो हाय गाइस, मेरा नाम है आदिल और आप देख रहे हैं Adl Pharmacy YouTube channel. Guys, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और फार्मेसी फील्ड से रिलेटेड पल पल की न्यूज़ और अपडेट लेना चाहते हो तो आप इसके लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल पर फार्मेसी फील्ड से रिलेटेड अपडेट आपको मिलती रहती है। तो चलिए अब जानते हैं इस नोटिफिकेशन के बारे में कि इस नोटिफिकेशन में आपको क्या-क्या दिया गया है। तो देखिए, इसमें जानते हैं Indo Tibetan border police force, इसमें आईटीबीपी फार्मासिस्ट के लिए यहाँ पर आपको वैकेंसी मिलेगी। ITBP assistant sub inspector pharmacist requirement 2022 online form. जी हाँ दोस्तों, ऑनलाइन फॉर्म इसके जारी हो गए हैं। ITBP assistant pharmacist exam 2022 short detail of notification. जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको बताने वाले हैं इस नोटिफिकेशन की शॉर्ट डिटेल आपको इसमें मिलने वाली है। तो देखिए, इंपॉर्टेंट इसमें डेट दी गई है एप्लीकेशन बिगिन, यानी कि 25 अक्टूबर से आपका ये जो नोटिफिकेशन चालू हुआ था। और दोस्तों इसमें एप्लीकेशन फ़ीस की बात की जाए तो दोस्तों इसमें देखिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों की इसमें दोस्तों सौ रुपये इसमें फ़ीस एप्लीकेशन की रखी गई है और एससी एसटी वाले की इसमें कोई फीस नहीं रखी गई है। ऑल कैटेगरी फीमेल, यानी कि फीमेल की कौन सी भी कैटेगरी हो उसके लिए आपको कोई भी फीस पे नहीं करनी पड़ेगी। Pay the examination form through debit card, credit card, net banking और ई चालान। जी हाँ दोस्तों, इसमें आप पे कर सकते हैं डेबिट कार्ड के थ्रू, क्रेडिट कार्ड के थ्रू या नेट बैंकिंग के थ्रू आप इसमें एप्लीकेशन फ़ीस को पे कर सकते हैं। बात की जाए आईटीबीपी फार्मासिस्ट की लास्ट डेट की, तो 23 नवंबर तक आप इसमें अपना फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हो। और बात ही की जाए इसमें फार्मासिस्ट की, यानी कि इसमें आप जो पेमेंट करने वाले हो फीस की, तो इसमें आप 23 तारीख तक, यानी कि जब आपकी लास्ट डेट हो जाती है आप उस टाइम तक ही आप अपना जो है इसमें फ़ीस पे कर सकते हो। दोस्तों बात की जाए ITBP assistant sub inspector pharmacist के एग्जाम की और एज लिमिट की, तो मिनिमम एज 20 इयर्स और maximum age 28 years. Age relaxation as per ITBP assistant sub inspector ASI pharmacist requirement rules 2022। और दोस्तों इसमें बात एज रिलैक्सेशन की की जाए तो आप इसमें आईटीबीपी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर यानी कि ASI pharmacist requirement rule के हिसाब से भी आप इसमें एज रिलैक्सेशन हो सकती है। ITBP ASI pharmacist requirement 2022 vacancy detail total 24 post. दोस्तों आगे बात की जाए आईटीबीपी असिस्टेंट Pharmacist Requirement की और इसमें इसकी डिटेल यानी कि टोटल पोस्ट इसमें कितनी है, तो बात की जाए पोस्ट की तो 24 पोस्ट इसमें आपको दी हुई हैं। नोटिफिकेशन में 24 पोस्ट के बारे में आपको दिया गया है। और इसमें assistant sub inspector ASI pharmacist इसमें पोस्ट का नाम दिया गया है। टोटल पोस्ट 24। एलिजिबिलिटी की बात की जाए तो tenth plus two intermediate with physics, chemistry and biology as subject with diploma in pharmacy and registered as a pharmacist. जी हाँ दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके ये एलिजिबिलिटी दी गई है, यानी कि जो जो भी स्टूडेंट्स हैं टेंथ प्लस टू, यानी कि जिन्होंने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट कर लिया है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के साथ में। और दोस्तों डिप्लोमा इन फार्मेसी भी की हुई है विद रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, यानी कि उन्होंने रजिस्ट्रेशन करा लिया है फार्मासिस्ट का। ITBP SI pharmacist notification category wise vacancy की बात की जाए तो इसमें कैटेगरी वाइज यानी कि जनरल में दोस्तों बारह दी गई है, इसमें ओबीसी में छः हैं, ईडब्ल्यूएस में दो, एससी में तीन, एसटी में एक और टोटल टोटल दोस्तों इसमें चौबीस हैं, यानी कि जनरल में बारह, ओबीसी में छः, ईडब्ल्यूएस में दो, एससी में तीन और एसटी में एक। टोटल मिलाकर ये 24 पोस्ट हो रही हैं और इन 24 पोस्टों में इस पोस्टों में जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों को सौ रुपये फीस पे करनी होगी, जबकि एससी, एसटी वालों को इसमें कोई फीस पे नहीं करनी होगी। और दोस्तों जो भी फीमेल है, चाहे वह कौन सी भी कैटेगरी से आती हैं, उन्हें भी इसमें कोई फीस पे नहीं करनी पड़ेगी। दोस्तों फार्मेसी फील्ड की इस वक्त की सबसे बड़ी न्यूज़ आईटीबीपी फार्मासिस्ट की आपको जॉब मिल सकती है। दोस्तों अगर आप भी एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हो तो आप किसके लिए ऑनलाइन फॉर्म आप भर सकते हो। तो गाइस कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताना और हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।